हलो फ्रेंज आज हम HTTP servlet का implementation देखेंगे Eclipse के अंदर कि किस तरीके से हम इसे practically implement करते हैं basically हमारा HTTP servlet जो होता है वो generic servlet को extend करता है और serializable interface को implement करता है अब हम simply यहाँ पर क्या करेंगे इसको start करते हैं फाइल पर गए फाइल से न्यू किया न्यू से हमने यहां से डायनेमिक वैप प्रोजेक्ट ले लिया डायनेमिक वैप प्रोजेक्ट के बाद हमने इसका नाम सिंप्ली रख दिया HTTP servlet demo then हमने यहां से next कर लिया next के बाद हमने फिर next किया और यहां से हमने generate web.xml deployment descriptor को चेक कर दिया चेक करने के बाद हमने यहां से फिनिस कर लिया फिनिस करने के बाद अब हमारा प्रोजेक्ट explorer में प्रोजेक्ट डिस्प्ले हो जाएगा जिस पे हम सिंप्ली जावा रिसोर्स फाइल के अंदर जाएंगे और यहां पर src folder पर राइट क्लिक करेंगे राइट क्लिक करने के बाद अब यहां से हम सिंप्ली एक servlet add कर लेंगे यहां पर हमारे servlet का नाव हमने दे दिया first servlet first servlet और सूपर क्लास में हम यहां पर देहां दीजिए java x.servlet.http.http servlet है चुकि हम http servlet use करना चाहते हैं इसलिए मैं यहां पर सूपर क्लास को provide करा दिया http servlet then हमने यहां से next कर दिया next करने के बाद अब यहां पर आपको name जो दिखेगा वो first servlet दिखेगा और इसका url जो होगा वो first servlet होगा आप url को change भी कर सकते हैं as you wish मैं यहां पर इसको ऐसे ही छोड़ रहा हूं then हमने यहां से next पर क्लिक कर दिया अब यहां पर http servlet की बहुत सारे methods आपको दिखेंगे जिसमें मैं simply दो methods को ले रहा हूं do post and do get अब यहां से हमने इसे finish कर दिया finish करने के बाद आपके servlet का नाम यहां पर first servlet आ गया जो extend कर रहा है http servlet then हम यहां पर आ गया do get नाम के method के अंदर simply हम गये और यहां पर हमने लिख दिया print writer out equal response dot get writer अब यहां पर आप देखेंगे simply कि print writer पर error आ रहा है इसको हमें एक package को import कराने की requirement है java.io जिसको मैंने यहां पर click कर दिया और यह हमारा import हो गया आप उपर देख सकते हैं java.io.printwriter इसके बाद अब हमने simply क्या किया कि out.print किया print करने के बाद हमने यहां पर double code के अंदर दे दिया this is my first generic first http servlet program and then हमने यहां से जो response.get writer आपको यहां दिख रहा है मैंने इसे comment बना लिया control s कर लिया यह हमारा servlet create हो गया यहां पर आप देखेंगे do get method है जिसके अंदर http servlet request है जिसका एक object यहां पर simply आपको दिख जाएगा request and then http servlet response है और इसका एक object यहां पर simply दिख जाएगा response ओके अब हम simply web content वाले जाएगे इस पर right click करेंगे हमने यहां से new किया new से हमने यहां एक html का page ले लिया जिसका नाम हमने index.html रख दिया और हमने यहां पर ok कर लिया ok करने के बाद हमारा html का file open हो गया और अब हमने यहां यहां पर एक form tag ले लिया form tag के अंदर मैंने action यूज किया और यहां पर dot slash लगा के मैंने अपने servlet का नाम दे दिया first servlet then हमने यहां पर इसे close कर लिया close करने के बाद हमने यहां पर एक input type input type equal submit ले लिया and इसका value हमने दे दिया submit then हमने इसे close कर लिया अब यह हमारा simply submit नाम का button बना देगा submit button बना देगा अब हम क्या करेंगे simply अपने project भी जाएंगे और यहां से हमने इस पर right click कर दिया right click करके run on server कर लिया and then next कर लिया and then हमने यहां से finish कर लिया okay अब हमारा index वाला जो page है index.html जो page है वो यहां पर first page की रूप में display हो जाएगा जहां पर हमें submit button दिखाई देगा इस submit पर जैसे ही क्लिक करेंगे तो हमने यूरल दे रखा है जो अब यहां से जैसे ही हम submit करेंगे वैसे हमारा first servlet first servlet के पास request चाहेगा और do kit के अंदर जो मैंने message दे रखा है this is my first HTTP servlet program वो हमारा यहां पर simply display हो जाएगा thank you thank you